हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, आज हम बात करने वाले एक स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम है मनाली पेट्रो। 98 रुपीस पे शेयर चल रहा है। मैं ऑलरेडी यहाँ पर इसे आज मॉर्निंग में बाई कर चुका हूँ। ओके, और इस शेयर को बाई करने के पीछे का रीजन क्या है वो यहाँ पर डिस्कस करना चाहूंगा। क्यों ये स्टॉक्स, अ, रिसेंट में लगभग 12% के रिटर्न और थोड़ा सा इसे होल्ड कर लेते हैं तो लगभग आपके पैसे, अ, मोर देन 50% होते हुए नजर आ सकते हैं। तो उसी से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, चार्ट वगैरह सब चीज डिस्कस करेंगे, क्यों बाई किया है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, कंपनी के फ्यूचर से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े रिक्वेस्ट करूंगा INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस तरीके की वीडियो डेली बेसिस पे मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिए। As well as Nitesh Kumar channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन हिट नहीं कर रखी। रिक्वेस्ट है बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि वीडियोस मिलती रहे, क्योंकि आते रहता है हमारे पास मैसेज की आप वीडियोस नहीं मिल रही। एज वेल एज, अ, अगर आप नए आए हैं और बहुत सारे लोग वीडियोस देखते भी है बट सब्सक्राइब नहीं करके जाते, रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करिए, इससे मोटिवेशन बढ़ता है। लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और हमें ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। ट्विटर पे मैं डेली यहाँ पर वीडियोस डाल रहा हूँ। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अ, मनाली पेट्रो मॉर्निंग में 3 घंटे पहले ही डाल दिया था जब ब्रेकआउट हो रहा था, आपको बता दिया है किस तरीके से। जी एम फॉडलर तो अगर मैं बात करूँ तो आपको इस लेवल से दिखा-, दिलाता आ रहा हूँ, बार बार जी एम फॉडलर बताता आ रहा हूँ। अच्छा खासा यहाँ पर देखिए भागता हुआ नजर आ रहा है, तो जाके वीडियोस को देखिए, अ, ट्विटर को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए वीडियो की तरफ। मनाली पेट्रोकेमिकल्स क्या करता हुआ नजर आता है। मनाली पेट्रोकेमिकल्स की अगर हम बात करें तो 1986 में इनकॉर्पोरेट हुई थी कंपनी। ओके, यहाँ पर ये कंपनी मैन्युफैक्चर और सेल, सेल करती हुई दिखाई देती है किसकी, propylene oxide, PO propylene glycol, poly, polyols, PY, okay, which are used as industrial raw material, मतलब इंडस्ट्री रॉ मटेरियल है एक तरीके से। चेन्नई में कंपनी लोकेटेड है। The company is the only domestic manufacturer of the propylene global. पूरे यहाँ पर इंडिया की बात की जाए तो केवल यही कंपनी है जो ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स यहाँ पर मैन्युफैक्चर करती है। Also it is the first and the largest Indian manufacturer of propylene oxide. तो यहाँ पर पहला और सबसे बड़ा भी है ये, अ, इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, which is the input material for the aforesaid derivatives products, मतलब एफोरसेड, uh, डेरिवेटिव प्रोडक्ट्स के लिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट मटेरियल्स भी यहाँ पर नजर आता है। कंपनी से रिलेटेड बातें करें, company operate in the poly, polythenes industry में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। Known as the PU is exa mixture of compounding contain यूरिथेन, यूरिया, ओके, ये जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स है ये बनाने में यहाँ पर कंपनी काम करती हुई नजर आती है। और भी कुछ जानना है कंपनी से रिलेटेड तो आप एक काम कर सकते हैं, इनकी वेबसाइट पर विजिट कर दीजिए, तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि यहाँ कंपनी एग्जैक्टली करती क्या नजर आ रही है। और भी जानना है, बहुत सारी चीजें यहाँ पर पढ़ने को आपको मिलेगी, स्टेक होल्डर्स के बारे में, मैनेजमेंट के बारे में, कंपनी किस तरीके से इनोवेशन एंड सस्टेनेबिलिटी में लगी हुई है। Okay, company MPL mitigated and the impact of the pandemic क्या होता है वो दिखाई दिया, उससे related how agility help MPL respond to COVID nineteen, उससे रिलेटेड ये बता रखा है। ओके, स्टॉक काम बीएसई एनएसई पे लिस्टेड है, वो सब चीज बता रखा है। कंपनी के बारे में और जानना है तो जाके यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के बारे में जान सकते हैं, कंपनी किस किस सेगमेंट में काम कर रही है वो सब चीज यहाँ पर आपको पता चलती हुई नजर आएगी। तो कंपनी की अगर हम बात करें, कंपनी यहाँ पर पेट्रोकेमिकल्स बनाती हुई नजर आती है। कंपनी की चीजें यहाँ पर देखिए, एक तो डेट फ्री है, कोई भी कॉन्स नहीं है, प्रोज ही प्रोज है, डेट फ्री शेयर है। ओके, एक्सपेक्टेड है गिव गुड क्वार्टर यहाँ पर देता हुआ नजर आ रहा है। 54% का सीएजीआर है पिछले पांच साल में। आरओसी आरओई की बात करें यहाँ पर तो 35% का है, डिविडेंड भी अच्छा दे रहा है, डेट रिस्क के रेट भी यहाँ पर कम होता हुआ नजर आ रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए पंद्रह रुपए का शेयर हुआ करता था, अच्छी खासी जंप लगाई, फिर उसके बाद गिरावट, और फिर उसके बाद यहाँ पर बात करें डेढ़ सौ रुपए पे शेयर जाके नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है और अब यहाँ से चलना शुरू हुआ है, जो हम यहाँ पर जब चार्ट पे आएंगे तो मैं आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। कंपनी का आरओसी देखिए तिरसठ परसेंट। आशीष कचोलिया सर हमेशा कहते हैं कि आरओसी ही देखना चाहिए, आरओई नहीं देखना चाहिए। जिस कंपनी का आरओसी बेटर है वो कंपनी यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। फाइव के मल्टी, मल्टीपल पे शेयर चल रहा है, इंडस्ट्री का पी यहाँ पर टेन है, तो कहीं ना कहीं काफी अच्छा है। सोलह सौ छियासी करोड़ रुपए का मार्केट कैप, मतलब स्मॉल कैप कंपनी है। और याद रखिए स्मॉल कैप कंपनी में इतनी पोटेंशियल है कि यहाँ पर ये शेयर अच्छा खासा भागता हुआ दिखाई देगा। इंट्रेंसिक वैल्यू तीन सौ रुपए के आसपास है, यहाँ से यहाँ पर गया तो लगभग तीन गुना पैसा आपका यहाँ पर सीधा होता हुआ नजर आ रहा है। फेस वैल्यू पांच है। इसके अलावा यहाँ पर बात करें 150 तक भी गया तो यहाँ पर 50% के रिटर्न, बुक वैल्यू 57, ओके, डिविडेंड अच्छा दे रहा है। प्रॉफिट देखिए पिछले पांच साल में चौवन परसेंट बढ़ा है। सेल्स की बात करें लगभग बीस परसेंट की सेल्स ग्रोथ यहाँ पर नजर आई है। तो ये सारे पॉइंट यहाँ पर क्या दिखाई दे रहे हैं, अच्छे नजर आ रहे हैं। कंपनी यहाँ पर अच्छा दिखा रही है, कंपनी अच्छा कर रही है। यहाँ पर देखिए कंपनी के रिजल्ट लगातार अच्छा यहाँ पर रिजल्ट आते हुए दिखाई दिए है। ओके, बीच बीच में एक आध बार कंपनी के रिजल्ट कम आए हैं तो उसे हम मान सकते हैं। कंपनी की बात करें एक्सपेंसेस, कंपनी के थोड़े से expenses just because of material, क्योंकि पेट्रोकेमिकल से रिलेटेड है और पेट्रो महंगा नजर आता है ओके क्रूड ऑयल की वजह से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप समझ सकते हैं रशिया यूक्रेन का वॉर और ये जो नेगेटिव से पॉजिटिव में आया तो उस वजह से मटेरियल कॉस्ट थोड़ी सी बढ़ती हुई नजर आई है। मार्जिन भी थोड़ा सा घटता हुआ नजर आया, बट स्टिल इस शेयर पे बैट की गई है। क्यों की गई है इसके रीजन है जो आगे आपको पता चलेगा। कंपनी की बात करें लगभग 37 करोड़ का प्रॉफिट है यहाँ। ओके, एक ही साल था जो एक ही क्वार्टर था जो घाटे में था, अदरवाइज कंपनी लगातार अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पर देती हुई नजर आई है। प्रॉफिट की बात करें कंपनी की तो ईयरली बेसिस पर परफॉर्मेंस देखिए, कंपनी की ईयरली बेसिस पर परफॉर्मेंस लगा यहाँ पर से जो लगातार 2017 से बढ़ती हुई नजर आई है ना, ये एक माइंड ब्लोइंग परफॉर्मेंस है और ये ही चीज अट्रैक्ट कर रही है। इसके अलावा यहाँ कंपनी के मार्जिन अच्छे खासे आ रहे हैं। कंपनी का नेट प्रॉफिट की बात करें वो यहाँ पर अच्छा खासा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं 338 करोड़ 377 करोड़ के आसपास लगातार प्रॉफिट है। ओके, तो ये सारी चीजें बता रही है कंपनी अच्छी है। लगभग 21 के ईपीएस पे शेयर यहाँ पर चल रहा है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़ रहे हैं। पॉजिटिविटी अब देखिए, कंपनी सत्तावन करोड़ से 900 करोड़ के आसपास के यहाँ पर रिजर्व्स हो गए हैं। बोरोइंग ना के बराबर 16 करोड़ के आसपास की बोरोइंग है। वर्किंग प्रोग्रेस में 14 करोड़ रुपए लगे हुए हैं। जब ये यहाँ ऐड होंगे तो ऑब्वियसली बात है नंबर्स अच्छे आएंगे। 110 करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट है और कंपनी का जो कैश बढ़ा है ना, यहाँ पर देखिए दो सौ अट्ठावन करोड़ से सीधे 600 करोड़ का यहाँ पर कैश बढ़ा है। ये एक पॉजिटिव बात है। इसके अलावा कंपनी की बात करें स्प्लिट, तो 2006 में स्प्लिट हुआ था। ओके, ओल्ड फेस वैल्यू 7.5 थी, न्यू अब 5 के आसपास है। डिविडेंड कंपनी लगातार डिविडेंड देती हुई नजर आ रही है। फाइनल डिविडेंड भी सितंबर में है, कितने ढाई रुपए का यहाँ पर डिविडेंड है। यहाँ पर और भी कुछ जानना है तो यहाँ पर थोड़ा सा और नीचे आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग एज इट इज बनी हुई है। इस चीज से पता चलता है कि प्रमोटर्स जो कंपनी है उसके प्रमोटर्स अच्छा काम कर रहे हैं। ओके, वो चाहते हैं कि कंपनी यहाँ पर बढ़े। एफ आई की बात करें, एफ आई ने देखिए जीरो परसेंट से सीधे यहाँ पर थ्री परसेंट, मतलब एफ आई लगातार हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। डी आई आईज है नहीं, बट पब्लिक की बात करें तो 52% के शेयर है और उसमें भी मर्सेंटाइल वेंचर लिमिटेड ने 1.45 और यहाँ देखिए एक नाम डॉली खन्ना, डॉली खन्ना ने इस पर्टिकुलर क्वार्टर में 1.09% की हिस्सेदारी खरीदी है। तो एक बड़ा नाम भी यहाँ पर इंक्लूड है और जब इन्होंने हिस्सेदारी खरीदी है इस पर्टिकुलर क्वार्टर में तो ऑब्वियसली बात है या तो इस लेवल पे खरीदी है, ओके, या फिर इस लेवल पे खरीदी है। तो या तो हम, और हम जब यहाँ पर शेयर खरीद रहे हैं तो याद रखिए एक बेहतरीन टाइम पे हम यहाँ पर क्या खरीद रहे हैं, शेयर खरीद रहे हैं। ओके, डॉली खन्ना एक बेहतरीन नाम है, एक बड़ा नाम है। उनके, उनको जो कैटर करते हैं, ओके, बड़े-बड़े जो लोग हैं, ओके, उनको समझाते हैं, ओके, बताते हैं कि यहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, इस तरीके के लोग उन्होंने रख रखे हैं। तो याद रखिए एक बड़े दिमाग वाले लोग, तो ऑब्वियसली बात है पैसे से दिमाग खरीदा जाता है, ओके, जब और इतने लोग उन्होंने ऑलरेडी रख रखे होंगे नो डाउट। तो अच्छे खासे तरीके से एक अच्छे लेवल पे यहाँ पर शेयर मिल रहा है। नीचे की बात करूं सपोर्ट, तो यहाँ पर ये सपोर्ट नजर आता है इक्यानवे के आसपास, 91 के आसपास, छह सात रुपए का आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा के, ओके, यहाँ पर अगर देखते हैं तो सबसे पहले जो टारगेट मुझे नजर आता है वो टारगेट मुझे नजर आता है ये 108 रुपए का आसपास, जो कि यहाँ पर बारह पर बारह रुपए पे यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जो यहाँ पर रुकने वाली चीज नहीं है, ओके, यहाँ पर से क्या होगा, यहाँ पर से थोड़ा सा चीजें नीचे आएगी, फिर भागता हुआ नजर आएगा। दूसरा टारगेट एक रुपए। ओके, और फिर थोड़ा सा नीचे आने के बाद क्योंकि हायर हाइज बनते हुए नजर आएंगे तो यहाँ पर फिर जो टारगेट आएगा डेढ़ सौ रुपए, डेढ़ सौ रुपए का टारगेट ये है। और कंपनी जिस तरीके का परफॉर्मेंस कर रही है यहाँ रुकने नहीं वाली। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंट्रेंसिक वैल्यू इस पर्टिकुलर स्टॉक की कितनी है, तीन सौ रुपए। तीन सौ रुपए का मतलब क्या है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, तीन गुना पैसा यहाँ से सीधा होता हुआ नजर आता है। तो दूसरी और यहाँ पर बात कर लेते हैं चार्ट की, तो यहाँ पर देखिए एक फॉलिंग वेज बनता हुआ नजर आ रहा था जो यहाँ पर ब्रेकआउट के थ्रू यहाँ पर आ चुका है ऊपर। ये जो ट्रेंड लाइन है देखिए पहली ट्रेंड लाइन के ऊपर यहाँ जा चुका है, दूसरी ट्रेंड लाइन उसे आज क्रॉस कर दिया है। और ब्रेकआउट की बात करें तो शेयर यहाँ पर आज के दिन में ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया है। तो लगभग दो परसेंट यहाँ पर अभी ऊपर है, बिल्कुल अच्छे भाव पे शेयर चल रहा है। बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपना के इस पर्टिकुलर शेयर में आप यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके। किसी के कहने पर आपको कोई स्टडी, कोई स्टॉक लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, चाहे मैं कह रहा हूँ या कोई और कह रहा हूँ। बट वीडियो देखिए, चीजों को समझिए, खुद की स्टडी करिए तो आपको पता चलेगा कि शेयर काफी यहाँ पर बेहतरीन है। और एक जो बड़े नाम यहाँ पर नीचे आ जाते हैं, कंपनी जिस तरीके के ईयरली परफॉर्मेंस दे रही है वो ओके, इस तरीके का प्रॉफिट कभी नहीं आया, इस तरीके का यहाँ पर नंबर्स कभी नहीं आए, रिजर्व्स कंपनी के कैश बढ़ रहा है, रिजर्व्स बढ़ रहा है, बोरोइंग घट रही है, ओके, ये सारी चीजें पॉजिटिव है। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर शेयर आज के दिन में खरीदा है और शेयर मुझे लगता है कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस लगभग फिफ्टी परसेंट तो यहाँ पर रिटर्न आपको दिसंबर तक मिल जाने चाहिए। दिसंबर तक का टारगेट है मेरा कि ये वन फिफ्टी के रिटर्न मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छे लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। इस तरीके की और शेयर पाने के लिए ट्विटर पे फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी साथ में हिट कर लीजिए, दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, God bless.